अस्सलामुअलैकुम, कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ खैरियत से होंगे। मैं भी बिल्कुल ठीक हूँ, अल्लाह का शुक्र है। तो हम आज बनाने वाले हैं Chicken Loaded Rice, जो कि बहुत ही टेस्टी और मज़े की होती है। आ, ये मैंने चिकन ले लिया है 500 ग्राम, इसको इस तरह से स्ट्रिप्स में कट कर लिया है मैंने। तो फर्स्ट हम चिकन को मैरिनेट कर लेते हैं। ये मैंने वन टीस्पून अदरक लहसुन का पेस्ट लिया है और one teaspoon green chilli paste लिया है। ये दही लिया है मैंने, वन फोर्थ कप दही है ये, इसको डाल देंगे हम इसमें। सोया सॉस लिया है टू टीस्पून। सॉल्ट आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग लीजिए। ये सब हाफ़ हाफ़ टीस्पून मैंने मसाले लिए हैं, ब्लैक पेपर, गरम मसाला, ज़ीरा पाउडर, धनिया पाउडर, हल्दी और वन वन टीस्पून मैंने कश्मीरी मिर्ची ली है। बाकी सारे मसाले हाफ़ हाफ़ टीस्पून थे। तो इनको हम मिक्स कर लेंगे और आधे घंटे के लिए इसको हम मैरिनेट कर लेंगे। तो उससे पहले अगर आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर ले और बेल आइकन को ज़रूर दबाएं। बेल आइकन को दबाने से मेरी आने वाली हर नई रेसिपीज़ की वीडियो सबसे पहले आपको फ्री में देखने मिलेगी। तो चिकन को हमने रख दिया है मैरिनेट होने के लिए। हम हमारे चावलों को बॉईल कर लेते हैं। तो ये मैंने पानी लिया है, तीन ग्लास पानी में मैंने one tea one and half teaspoon salt डाला है, दो छोटे तेज़ पत्ते, एक स्टार फूल, तीन लौंग, चार से पाँच काली मिर्चें और एक दालचीनी का छोटा टुकड़ा डाला है। ये एक ग्लास मैंने चावल लिए हैं, इनको मैंने वॉश कर लिया है। चावलों को हम इसमें डाल देंगे। सिंपल हमें इसको बॉईल कर लेना है, बट हमें इसको फुल कुक करना है। राइस या फिर बिरयानी की तरह इसको हमें हाफ डन नहीं करना है, एक कनी नहीं छोड़नी है, पूरा फुल हम इसको कुक कर लेंगे चावल को। तो चावल हमारे साइड में बॉईल हो रहे हैं जब तक हम हमारी चिकन को रेडी कर लेते हैं। और टू टेबल स्पून मैंने ऑयल डाला है। ऑयल गर्म होने के बाद चिकन को जो हमने रखा था मैरिनेट होने के लिए, वो चिकन हम डाल देंगे इसमें। और चिकन को हमें फुल फ्लेम पर भून लेना है ताकि इसका कलर चेंज हो जाए।
चिकन जो भून रहा है, इसकी खुशबू है इस वक्त इतनी अच्छी आ रही है, मैं आपको बता नहीं सकती हूँ। बहुत ही अच्छी खुशबू आ रही है इसकी। और ये जो हमारा मसाला रह गया था बोल में, उसमें मैंने आधा ग्लास पानी डालकर इसमें डाल दिया है। तो इसको हम फुल फ्लेम पर अब उबाल आने देंगे। तो ये देखिए उबाल आ चुका है। इसको लीड से कवर करके आठ मिनट लगेंगे मुश्किल से इसको पकने के लिए। लो फ्लेम पर पका लेंगे हम। तो ये देखिए राइस हमारे अच्छी तरह से बॉईल हो चुके हैं। मैंने ड्रेन कर लिया है इनको। ये देखिए ये फुल कुक्ड है। तो राइस को थोड़ा फ्लेवरफुल बनाने के लिए हम इसमें half teaspoon black pepper powder डाल देंगे और वन टीस्पून मैंने सोया सॉस डाला है इसमें। ये बहुत ही अच्छी और मज़े की लगती है। आप दावतों पे बनाइए, मेहमान आपके खाएंगे तो बहुत ही खुश हो जाएंगे और तारीफ़ करते बिल्कुल नहीं थकेंगे आपकी। और वन टेबल स्पून इसमें ऑयल डाल देंगे और इनको हल्के हाथों से मिक्स कर लीजिए। ज़्यादा चावलों को बिखेरिए मत, वरना टूट सकते हैं। तो हल्के हाथों से मिक्स करने के बाद इसको कवर करके हम दम दे देंगे पाँच से छः मिनट के लिए। तो ये देखिए चिकन भी हमारी बन के रेडी है। इतनी ही ग्रेवी रखी है मैंने, इससे ज़्यादा ग्रेवी मत रखिएगा। इतनी डन हो चुकी है हमारी चिकन। तो हम फ्राइज़ को फ्राई कर लेते हैं। ये मैंने बड़े साइज़ के आलू लिए थे, उनको इस तरह से स्ट्रिप्स में कट कर लिया है मैंने। आप बड़े साइज़ के आलू लीजिए तो अच्छे शेप में कट होंगे। इनको कट करके मैंने नमक वाले पानी में भिगो कर रखा था, वरना ये काले पड़ जाते हैं। और ये मैंने कॉर्नफ्लावर लिया है, इसमें वन टीस्पून सॉल्ट डाला है, इसको मिक्स कर लेंगे। और तेल को मैंने साइड में गर्म होने के लिए रख दिया है। तो जितने आप एक बार में फ्राई करने वाले हैं उतने कॉर्नफ्लावर में डालिए और उनको मिक्स कर लीजिए। पूरे एक साथ मत डालिएगा, वरना वो फिर आलू का पानी छूटने लगता है तो वो ख़राब हो जाते हैं, फ्राई सही से फ्राई नहीं होंगे। तो इनको इस तरीके से मिक्स कर लीजिए। ये देखिए अब इनको फ्राई कर लेते हैं। तो ऑयल हमारा गर्म हो चुका है। अब इसमें हम फ्राइज़ को डाल देंगे। पूरे एक साथ मत डालिएगा, थोड़ा एक एक करके गैप गैप पर डालिए, वरना ये आपस में चिपक जाएंगे। तो ये देखिए इस तरीके से आप एक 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 डालिए अलग अलग।
और फुल फ्लेम पर इसको फ्राई करना है, फ्लेम को लो नहीं रखना है। थोड़ा टाइम लगता है इसको फ्राई होने, बट खाने में बहुत ही टेस्टी लगते हैं। तो ये देखिए थोड़ा थोड़ा कलर आना शुरू हो चुका है इसमें। तो ये देखिए ब्राउन हो चुके हैं, बस इतना ही गोल्डन ब्राउन करना है। अब इसको हम निकाल लेते हैं। तो ये देखिए परफेक्टली हमारे फ्राइज़ बनके बिल्कुल रेडी है। तो इसको हम साइड में रख देते हैं अभी और हमारी वेजिटेबल्स को फ्राई कर लेते हैं। मैंने वन टेबल स्पून ऑयल डाला है, उसमें चॉप गार्लिक डाल देंगे। वन टीस्पून गार्लिक डाल दें या पाँच से छः लहसुन की कलियों को चॉप करके डाल दें। हल्का सा सौटे करने के बाद ग्रीन कैप्सिकम, शिमला मिर्च और येलो बेल पेपर लिया है मैंने। जितनी आपको वेजिटेबल पसंद है उतनी आप डाल दें, गाजर भी डाल सकते हैं आप इसमें और स्प्रिंग अनियन का भी यूज़ कर सकते हैं, जो भी आपको पसंद है डाल दें। तो ये गोभी ली है मैंने, इसको भी कट कर लिया है, इसको भी डाल देंगे। ज़्यादा गलाएंगे नहीं, हल्का सा हमें सौटे करना है बस वेजिटेबल्स को। हाफ़ टी स्पून ब्लैक पेपर डाल देंगे, हाफ़ टी स्पून सॉल्ट डालेंगे और वन टीस्पून इसमें हम सोया सॉस डाल देंगे। तो हर चीज़ में इसमें फ्लेवर है, वेजिटेबल्स में फ्लेवर है, चिकन तो फ्लेवरफुल है ही और राइस भी हमारा फ्लेवरफुल है, तो बहुत ही मज़ेदार डिश बनने वाली है। तो वेजिटेबल्स को हमने हल्का सा सौटे करने के बाद उतार दिया है। अब हम मज़ेदार सॉस बना लेते हैं। मैंने मायनीज़ लिया है हाफ़ कप, उसमें one fourth cup tomato ketchup डालेंगे और one fourth cup chilli sauce डालेंगे या हॉट सॉस भी आप इसमें डाल सकते हैं या फिर चिली गार्लिक सॉस भी डाल सकते हैं, जो आपके पास अवेलेबल है वो डालिए। और ये इतनी मज़े की सॉस बनती है, बहुत ही अच्छी लगती है ये। तो इसको मिक्स कर लीजिए अच्छी तरह से। तो सॉस हमारी बनकर रेडी है। ये इस तरीके से पाइपिंग बैग में आप इसको डाल दें या इस तरीके की अगर कोई बॉटल है आपके पास तो उसमें डाल दें ताकि ड्रिज़ल करना आसान हो जाए। तो मैं पाइपिंग बैग में डाल देती हूँ ताकि जिनके पास वो बॉटल नहीं है तो वो पाइपिंग बैग में डालकर भी ड्रिज़ल कर सकते हैं। तो देखिए इसको मैंने डाल दिया है। अब हम सर्व कर लेते हैं हमारी डिश को। डिश ले लिया है मैंने। इसमें सबसे पहले हम राइस डालेंगे और जब आप इसको सर्व कर रहे हैं तो हर चीज़ आपकी गर्म होनी चाहिए, चिकन भी, वेजिटेबल्स भी और राइस भी। गरम गरम में ही आप इसको सर्व कीजिए।
तो राइस मैंने डाल दिया है। अब जो हमने वेजिटेबल्स को फ्राई किए थे वो भी डाल देंगे इसमें। और खुशबू तो इतनी अच्छी आ रही है इस वक्त। आप इसको जब बनाएंगे तब ट्राई करके देखिएगा बनाकर, बहुत ही टेस्टी, मज़े की और खुशबूदार, बहुत ही लजीज और ख़तरनाक खुशबू आ रही है इस वक्त। तो वेजिटेबल्स हमने डाल दिए हैं। अगर आपको ज़्यादा वेजिटेबल्स पसंद है तो आप ज़्यादा भी डाल सकते हैं। और जो चिकन की फिलिंग हमने बनाई थी वो भी हम इसमें डाल देंगे इस वक्त। तो चिकन भी मैंने डाल दिया है। अब जो हमने फ्राइज़ को फ्राई किए थे वो डाल देंगे। Loaded rice है तो लगना भी चाहिए कि Loaded Rice है, तो फ्राइज़ हम इसमें डाल देंगे। इसको बनाना बहुत ही इजी है। हाँ, प्रोसेस थोड़ा लेंदी है, थोड़ा बड़ा है, बट आपने देखा ही है कितना आसान है इसको बनाना, बिल्कुल भी कोई मुश्किल नहीं है। तो फ्राइज़ हमने डाल दिए हैं। अब जो हमने सॉस को पाइपिंग बैग में डाला था उसको हम इस पर ड्रिज़ल कर देंगे ताकि इजी पड़े, इसलिए मैंने पाइपिंग बैग में डाल दिया है। ये देखिए। और ये सॉस आप जितनी भी ज़्यादा डालेंगे उतना ही मज़ा आएगा खाने के लिए। तो इससे हमारी डिश थोड़ी प्रेजेंटेबल भी लग रही है और दिखने में भी अच्छी लग रही है और खाने में भी टेस्टी लगेगी। तो हमारा चिकन लोडेड बनकर रेडी है। अगर आपको मेरी रेसिपी पसंद आई तो मेरे वीडियो को लाइक करना ना भूलें, शेयर ज़रूर करें। तो फिर मैं मिलती रहूँगी आपसे इसी तरह से नई नई रेसिपीज़ के साथ। अल्लाह हाफिज़।